सब्सक्राइब कर दो हमारा यूट्यूब चैनल GPAdvice और दबा दो इस बेल आइकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो और नमस्ते दोस्तों, आज सभी का हमारे और अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, बहुत से बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं कि सर term 2 BOARD EXAM का PASSING MARKS क्या है, सर हमें term 2 BOARD EXAM में कितने मार्क्स लाने होंगे पास होने के लिए। तो गाइस देखो, अगर आप term 2 BOARD EXAM के PASSING MARKS पूछना चाहते हो तो आपके लिए एकदम सिंपल आंसर है, आपको 40 में से 14 मार्क्स लाने होंगे पास होने के लिए। लेकिन अगर आपके 10-11 मार्क्स आ रहे हैं 40 में से, तो भी आपको टीचर अपनी तरफ से मार्क्स देकर ग्रेस लगा के मतलब थोड़ी बहुत हेल्प कर देगा पास होने में। अब एक बात का आप ध्यान रखना, आप लोग ऐसा मत करना कि टारगेट 10 मार्क्स का लेकर जाओ, टारगेट आप रखोगे 20 का 30 का, तभी जाके आपके 14-15 आएंगे। तो टारगेट अच्छा रखना। अगर पेपर हार्ड आता है, आपको कोई भी एक्स वाई जेड प्रॉब्लम होती है, उस वजह से पेपर अच्छा ना हो, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि आपके PASSING MARKS वैसे तो 14 है, लेकिन अगर आपके 10-11 आते तो भी आपको पास कर दिया जाएगा CBSE की तरफ से, क्योंकि अटैम्प्ट वगैरह करने के मार्क्स होते हैं, ग्रेस मार्क्स मिलके मतलब आपको 14 दे ही देते हैं CBSE वाले, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। तो आपका जो क्वेश्चन था उसका यही आंसर है कि आपके PASSING MARKS है 40 में से 14, बाकी अगर आप 10-11 भी लाओगे तो भी आपको टीचर थोड़ी बहुत हेल्प कर देगा। हेल्प तभी होती है जब आप लोग मेहनत करते हो, अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो मेरे को लगता नहीं कुछ हो पाएगा। अपने फ्रेंड्स को भी वीडियो शेयर करना, अपने फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप घर पे रहो, सेफ रहो।
मार दीजिए, क्यों कष्ट हो रहा है आपको? अगर अच्छी लगी मार दीजिए।